तो इस वीडियो में समझते हैं जिन स्टूडेंट्स ने ऑन डिमांड एग्ज़ाम दिया था मार्च में, एक मार्च से लेके 28 मार्च के बीच में, उनका रिजल्ट कब तक आएगा और रीचेकिंग का जो लिंक होता है वो कब तक एक्टिव होता है आप लोग का, अगर आपको रीचेकिंग करवाने की मन हो तो, या फिर रिवैल्यूएशन के लिए अगर आपको अप्लाई करना हो तो उसका लिंक कब तक एक्टिव होता है, ये भी हम इस वीडियो में समझेंगे। और साथ में हम ये समझेंगे कि मार्कशीट कैसे मिलेगी आप लोग को जो स्टूडेंट्स पास हो जाएंगे, और सब्जेक्ट वाइज समझेंगे जो एक सब्जेक्ट का ले रखे हैं उनको कैसे मिलेगा, दो सब्जेक्ट का ले रखे हैं उनको कैसे मिलेगा, तीन सब्जेक्ट का ले रखे हैं उनको कैसे मिलेगा, चार सब्जेक्ट का ले रखे हैं एडमिशन उनको कैसे मिलेगा और पांच सब्जेक्ट वालों को कैसे मिलेगा, यहाँ पे हम डिटेल में समझेंगे। तो सबसे पहले हम रिजल्ट की बात करेंगे कि रिजल्ट आप लोग का कब तक आएगा। देखो रिसेंटली जो भी आप केस देखोगे ना वो अच्छे से यहाँ पे समझ लो। रिसेंटली जो केस है अभी जो फरवरी का रिजल्ट आया है, आप लोग को मैं एक बार और इन्फॉर्म कर दूं, फरवरी का जो रिजल्ट आया था ना, ये आपका जो है दो पार्टों में आया था, पार्ट ए और पार्ट बी में, ठीक है। यानी कि 50% रिजल्ट आप लोग का पहले आ गया था और 50% रिजल्ट जो है इन्होंने बाद में डिक्लेयर किया था। यहाँ पे आप देखोगे इन्होंने स्टूडेंट्स भी बता रखा है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ पे बता रखा है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देखोगे एक फरवरी से लेके पंद्रह फरवरी का जो रिजल्ट है अट्ठाईस मार्च को इन्होंने डिक्लेयर कर दिया था। बाकी का जो रिजल्ट है यहाँ पे आप देखोगे पंद्रह से उनतीस मार्च तक का जो रिजल्ट है इन्होंने देखो कब डिक्लेयर किया था, ये देखोगे आप लोग को देखने को मिलेगा, ये पंद्रह अप्रैल को इन्होंने किया था। पंद्रह अप्रैल को आप लोग का आधा रिजल्ट आया था। अब देखो nios क्या करती है, अगर आपका रिजल्ट जो है मार्च का दो पार्टों में डिक्लेयर करती है, पार्ट ए और पार्ट बी में, तो रिजल्ट आप लोग का कैसे आएगा यहाँ पे समझो। जब आप लोग का रिजल्ट समझो पार्ट ए में आएगा, पार्ट बी में आएगा करके, तो आप लोग ये समझना कि 50% रिजल्ट जो है आप लोग का जल्दी ही आ जाएगा और 50% जो रिजल्ट है आप लोग का लेट आएगा, ठीक है। कैसे आएगा, कौन से डेट को आएगा, ये भी यहाँ पे समझो। तो यहाँ पे आप देखो आप लोग का जो एग्ज़ाम हुआ था ना, ये देखोगे आप लोग का जो एग्ज़ाम हुआ था ये फरवरी वाला, उनतीस फरवरी तक आप लोग का एग्ज़ाम चला है। इस बार अनोखा फरवरी था, आपको ही पता है। उनतीस फरवरी तक आप लोग का एग्ज़ाम चला है और nios का ऑफिशियल कमेंट यही है कि nios जो है डेढ़ महीने के अंदर आप लोग का हंड्रेड परसेंट रिजल्ट डिक्लेयर करती है, ठीक है, डेढ़ महीने के अंदर अंदर। अब nios कई बार ऐसा करती है कि आप लोग का हंड्रेड परसेंट रिजल्ट जो है एक ही बार में डिक्लेयर कर देती है, कई बार आप लोग का ये दो पार्टों में डिक्लेयर करती है। जैसे कि अभी मैं आपको केस बता रहा था फरवरी का, फरवरी का जो है दो पार्टों में रिजल्ट आया था, ठीक है। पहले जो आया था फिफ्टी परसेंट आया था, जल्दी आ गया था, और फिफ्टी परसेंट रिजल्ट जो है पंद्रह फरवरी को इन्होंने डिक्लेयर किया है, ठीक है। अब अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, यानी कि मार्च वाले स्टूडेंट्स के साथ भी अगर ऐसा होता है कि it means आप लोग को दो पार्टों में ये डिक्लेयर करते हैं आपके रिजल्ट को, तो आपका रिजल्ट कब तक आएगा ये यहाँ पे समझो। तो फिफ्टी परसेंट रिजल्ट और फिफ्टी परसेंट रिजल्ट अलग अलग ये डिक्लेयर करेंगे तो ये समझो कि आप लोग का जो रिजल्ट है तीस से पैंतीस दिन के अंदर अंदर आप लोग का फिफ्टी परसेंट रिजल्ट डिक्लेयर कर देंगे। यानी कि एक मार्च से लेके पंद्रह मार्च तक का जो रिजल्ट है आप लोग को ये तीस से पैंतीस दिनों के अंदर अंदर डिक्लेयर कर देंगे। अब आपको ये कैसे डेट निकालना पड़ेगा, उनतीस मार्च तक आप लोग का एग्ज़ाम चला था, ठीक है, उनतीस मार्च तक आप लोग का लास्ट एग्ज़ाम चला था दोनों क्लास का, दसवीं और बारहवीं का भी। और उनतीस मार्च से अगर आप तीस पैंतीस दिन यहाँ पे काउंट करोगे तो आप लोग को यही दिखेगा मई का फर्स्ट वीक, ठीक है, मई का फर्स्ट वीक, ये अप्रैल चल रहा है ना, अप्रैल एंड मई का फर्स्ट वीक। मई के फर्स्ट वीक जो है ना आप लोग का तीस से पैंतीस दिन का एक एवरेज बनता है। अगर NIOS आप लोग का रिजल्ट फिफ्टी फिफ्टी करके डिक्लेयर करती है, दो पार्टों में डिक्लेयर करती है, तो एक मार्च से लेके आप लोग का पंद्रह मार्च के बीच का जो रिजल्ट है मई के फर्स्ट वीक में मई के एक तारीख से लेके मई के पाँच तारीख तक आप लोग का डिक्लेयर कर देगी, अगर दो पार्टों में डिक्लेयर करती है तो। और बाकी का जो रिजल्ट है ये मई के मिड में डिक्लेयर करेगी, यानी कि सोलह मार्च से लेके अट्ठाईस मार्च तक का जो रिजल्ट है आप लोग का मई के सोलह या सत्रह तारीख को ये डिक्लेयर करेगी। डेट यहाँ पे समझ रहे हो, दो पार्टों में डिक्लेयर करेगी तो ऐसा ये करने वाली है। अगर ये आप लोग का पूरा रिजल्ट यानी कि हंड्रेड परसेंट रिजल्ट अगर ये एक साथ डिक्लेयर करती है तो आप ये मान के चलना कि आपका मई का जो सेकेंड वीक है यानी कि मई का दस से ग्यारह तारीख जो है वो डेट आप लोग की है कि हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आप लोग का ये डिक्लेयर करती है। अब कई बार ऐसा करती है ये, आप लोग का हंड्रेड परसेंट रिजल्ट भी आप लोग को एक साथ देती है, तो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट जो है ना मई के दस से लेके पंद्रह तारीख के बीच में ही आएगा, ठीक है। फिफ्टी फिफ्टी आता है तो मई के फर्स्ट वीक में यानी कि एक मई से लेके पाँच मई के बीच में आप लोग का जो है एक मार्च से लेके पंद्रह मार्च तक का रिजल्ट आ जाएगा। और बाकी का जो रिजल्ट जो है सोलह सत्रह अठारह मई को आप लोग को डिक्लेयर करके देंगे, यानी कि सोलह मार्च से लेके अट्ठाईस मार्च तक का रिजल्ट जो है मई के सेकेंड वीक में सोलह सत्रह तारीख को आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से रिजल्ट का इनका पैटर्न होता है, एक साथ डिक्लेयर करेगी तो आप लोग ये मान के चलना कि दस तारीख ग्यारह तारीख मई में आप लोग को ये सारा रिजल्ट दे देगी। और अगर दो पार्टों में ये डिक्लेयर करती है तो आप ये मान के चलना कि आप लोग का ये दस से बारह दिन यानी कि एक हफ्ता एटलीस्ट ये ज़्यादा लेने वाली है, यानी कि आप ये मान के चल सकते हो कि मई का सेकेंड वीक जो है, मई का जो आप लोग का दस से लेके पंद्रह तारीख के बीच का जो डेट है उसमें आप लोग को रिजल्ट आता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो रिजल्ट का डेट यहाँ पे आप समझ गए होंगे। रिजल्ट आप लोग का जब भी आएगा मैं आपको चैनल के थ्रू इन्फॉर्म कर दूंगा, उसके लिए आप लोग बिल्कुल बेफिक्र रहना। अब यहाँ पे समझो अप्लाई फॉर रीचेकिंग रिवेल्युएशन के लिए कैसे और कब अप्लाई करते हैं। देखो यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे ध्यान, ध्यान रखना, फरवरी वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनका रीचेकिंग रिवैल्यूएशन का लिंक जो है एक्टिव हो चुका है। जो फरवरी में ऑन डिमांड एग्जाम दिए हैं एक फरवरी से लेकर उनतीस फरवरी के बीच में, वो अपना रीचेकिंग करवाना चाहे या रिवैल्यूएशन करवाना चाहे, रिवैल्यूएशन जो होता है ना ऑन डिमांड एग्जाम में होता नहीं है, इस चीज़ को ध्यान रखना।
रिवेल्यूएशन जो है ना ऑन डिमांड एग्जाम में आप लोग का नहीं होता है। रिवेल्यूएशन का फीस ज़्यादा होता है, ध्यान रखना। रिवेल्यूएशन का फीस जो है ना आप लोग का आठ सौ रुपये होता है। और ऑन डिमांड एग्जाम में सिर्फ रीचेकिंग होता है, रिवेल्यूएशन नहीं होता है। रीचेकिंग दोनों ही करवा सकते हैं, तीन सौ रुपये फीस लगती है पर सब्जेक्ट, पचास रुपये एक्स्ट्रा इसके ऊपर से। और यहाँ पे समझो रीचेकिंग जब आप लोग करवाओगे ना तो ध्यान रखना कि हाई चांसेस है कि आप लोग को नो चेंज मिले, ठीक है। मार्क्स तो कम नहीं होंगे, लेकिन हाई चांस है कि आपके नो चेंज रहे, क्योंकि ये nios है और nios जो है रीचेकिंग के मामले में ना थोड़ा सा शक्की मिजाज का है, ठीक है। वो अपने ऊपर ही वो ईगो पे बात ले लेता है। आपने रीचेकिंग के लिए अप्लाई किए हो तो वो ईगो पे बात कर ले लेगा कि हमारे टीचर को ये कैसे मतलब गलत कह सकता है, ठीक है। तो nios ऐसे करती है और हर साल जो स्टूडेंट्स है रीचेकिंग के लिए अप्लाई करते हैं, नो रिजल्ट नो चेंज इस तरीके का उनको देखने को मिलता है, ठीक है। बाकी रिजल्ट के प्रॉब्लम के लिए तो मैं वीडियो बनाता ही रहता हूँ, ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखना। अब यहाँ पे थोड़ा सा मार्कशीट के बारे में बता दूँ। ऑन डिमांड एग्ज़ाम की जो मार्कशीट है, देखो जो स्टूडेंट्स एक सब्जेक्ट से लेकर चार सब्जेक्ट का एडमिशन ले रखे हैं उनका मार्कशीट जो है ऑनलाइन मिलेगा, उनको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। सबसे पहले डैशबोर्ड में आओगे, ई सर्विस का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, अप्लाई पे क्लिक करोगे। यहाँ पे आप देखोगे कि आप लोग को डॉक्यूमेंट्स चेंज में एक ऑप्शन मिलेगा, ओरिजिनल मार्कशीट पार्ट एडमिशन दो सौ रुपये के नाम से। ये उन स्टूडेंट्स के लिए लिंक है जो एक सब्जेक्ट से लेकर चार सब्जेक्ट के एग्ज़ाम देते हैं और उसके बाद मार्कशीट जो लेना चाहते हैं, तो इसी लिंक से वो लोग अप्लाई करेंगे। डेढ़ महीने में आप लोग को मिलेगा रिजल्ट आने के डेढ़ महीने बाद आप लोग को यहाँ से अप्लाई करना होगा। जो पांच सब्जेक्ट ले रखे हैं मिनिमम, ठीक है, उनको ओरिजिनल मार्कशीट जो है nios खुद से प्रिंट करके देगी डेढ़ महीने बाद रिजल्ट आने के। और पांच से सब्जेक्ट कैसे होना चाहिए, एक लैंग्वेज, बाकी चार अदर्स, तीन डिसिप्लिन और एक आप लोग का वोकेशनल, ठीक है। इस तरीके से सब्जेक्ट सिलेक्शन होना चाहिए। होपफुली आप ये सारी चीज़ें समझ गए होंगी। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप चैनल पे बने रहना।